आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। राधे राधे, स्वागत है आपका Radha Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं। नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। इसमें अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे इसमें, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा डालेंगे यहाँ गरम मसाला। तो ये गरम मसाला मैंने डाल लिया है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर सौंफ ली है, एक चम्मच सौंफ डाली है। आप सौंफ की जगह अजवाइन भी डाल सकते हैं। एक कटोरी प्याज लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे मैंने यहाँ पर। अब थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे, आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो ना भी डालें। अब थोड़ा सा यहाँ पर हरा धनिया डालेंगे। अब इन सबको बढ़िया से पानी डालकर मिक्स कर लेंगे। एक हमें पतला सा घोल तैयार करना है इसका। तो इन सब चीज़ों को बढ़िया से मिला लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर घोल तैयार कर लिया है। बस ऐसा ही घोल हमें चाहिए था। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में एक चम्मच ऑयल डाल लिया है। ये नाश्ता बहुत ही कम ऑयल में बनकर तैयार होता है, तो ये बहुत ही हेल्दी होता है। अब चम्मच की हेल्प से इसे फैला लेंगे हम। बहुत ही आसानी से फैल जाता है, कोई परेशानी वगैरह हमें इसमें नहीं होती। और इसमें थोड़ा सा ऑयल हम ऊपर से डाल देंगे और इसे चेक करेंगे ये अंदर से सिका है या नहीं। तो थोड़ी देर और पकाना है इसको हमें। तो देखिए एक साइड से सिक गया था, तो मैंने इसे पलट दिया है। अब थोड़ा सा ऑयल डालेंगे इसमें। मैंने यहाँ पर टोटल एक चम्मच ही ऑयल लिया होगा, आधी आधी चम्मच करके ऑयल डाला है मैंने यहाँ पर। तो बहुत ही कम ऑयल में बनकर तैयार हो जाता है ये नाश्ता और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। बच्चे तो बहुत पसंद करेंगे। अगर आप बच्चे के टिफ़िन में रखना चाहें तो ऐसा नाश्ता बनाकर रख सकते हैं, क्योंकि स्वादिष्ट होने के साथ साथ ये हेल्दी भी बहुत होता है। और देखिए तवा से बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, तो ये दोनों साइड से सिक चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं। दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है, जितना दिखने में सुंदर लग रहा है उतना ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है ये नाश्ता। और गेहूँ के आटे से बनाया है तो बहुत ही हेल्दी भी है। अब मैं दूसरा भी बनाकर दिखा देती हूँ। तो देखिए मैंने दूसरा भी बना लिया है। इसी तरीके से हम सारे नाश्ता बना लेंगे। तो देखिए मैंने सारा नाश्ता यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक बार मेरे तरीके से इस नाश्ते को बनाकर देखें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, आपके बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। राधे राधे।